Uh, dear students, uh, welcome to the lecture series on quadratic equation by Step Up Career Institute. हम्म तो हम लोग uh, अपने Quadratic Equation के लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं आज। हम्म तो नहीं Quadratic Equation का इंट्रोडक्शन वगैरह तो पहले ही ले लिया था। हम्म शुरुआत की चीज़ें हमने देख ली थी। तो एलेवेंथ का जो पार्ट है हम्म कुछ पार्ट तो उसका टेंथ का पार्ट ही है जो कॉमन रहता है। जो एलेवेंथ का पार्ट है वहाँ से शुरू करते हैं। मेनली आपका ग्राफ से शुरू करते हैं, graph of a Quadratic Expression. हम्म हम्म अब ये एक्सप्रेशन और इक्वेशन में क्या डिफरेंस है? सपोज कीजिए कि इस तरह का एक्सप्रेशन है आपका y equal to a x square plus b x plus c, हाँ, where a b c element of real numbers, तो ये आपका एक्सप्रेशन हो जाएगा। हम्म this is expression, hmm quadratic expression. Hmm hmm और अगर आपका इस तरह का आता है, इसको आप जीरो से इक्वेट कर दीजिए, a x square plus b x plus c equal to zero, जहाँ पे a b c element of R हो, रियल नंबर्स हो, तो ये आपका Quadratic Equation हो जाएगा। हम्म क्योंकि इसको हमने इक्वेट कर दिया है, हम्म इक्वेट कर दिया है, जीरो को इक्वल कर दिया है और x का वैल्यू सॉल्व करते हैं। हम्म और यहाँ पे x का डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के लिए y का डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज आएगा। हम्म हम्म और यहाँ पे a zero नहीं होना चाहिए, हम्म क्योंकि a zero हो जाएगा तब फिर ये लीनियर इक्वेशन हो जाएगा, डिग्री इसका वन हो जाएगा। हम्म तो चलिए पहले इसका, इसके एक्सप्रेशन को ज़रा और सिंप्लीफाई करते हैं। तो अगर हम a common लें तो इसको x square plus b by a x plus c by a लिख सकते हैं। हम्म अब जो है इसको और अगर हम लोग इस तरह से लिखें, इसको x plus b by two a का होल स्क्वायर कर दें तो इसमें क्या क्या आ जाएगा, x square plus b by x आ जाएगा और plus b square by a square, एक b square by four a square, एक टर्म एक्स्ट्रा आएगा जो इसमें नहीं है, तो मुझे उसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, minus b square by four a square plus c by a. हम्म, ये लेते हैं क्या आता है। हम्म, और ये आ जाएगा माइनस ऑफ, अब यहाँ पे फोर ए स्क्वायर जो है एलसीएम ले लेते हैं तो ये आ जाएगा बी स्क्वायर और यहाँ पे माइनस फोर ए सी। हम्म, अब हमको मालूम है कि हमने ये पढ़ा हुआ है कि डिस्क्रिमिनेंट ऑफ, uh, Quadratic, uh, Equation जो है वो b square minus four a c होता है। हम्म, तो b square minus four a c को हम लोग, uh, डिस्क्रिमिनेंट से सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। ये सॉरी, ये, ये डिस्क्रिमिनेंट ये होता है। हम्म, तो आपका डी स्क्वायर हो जाएगा b square minus four a c. नहीं, एक सेकंड, नहीं मैं गलत, गलत बोल गया। हम्म, discriminant b square minus four a c ही होता है। तो x plus b by two a का whole square minus d by four a square. हम्म, तो इसको सेपरेट आउट करेंगे तो ये आ जाएगा a x plus b by two a का whole square minus d by four a. Hmm, a से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर कट जाएगा, ए जीरो नहीं है। हम्म, अब हमारा ये आ रहा है y equal to this thing. हम्म, तो अब minus d by four a को इस साइड लेकर के आते हैं लेफ्ट साइड में, y plus d by four a equal to a into x plus b by two a का होल स्क्वायर। हम्म, तो एक्चुअली इसको, आ, हम्म, इसको अगर हम लोग प्लॉट करें, हम्म, इसको हम लोग अगर प्लॉट करें, आ, तो हमने ग्रा-, आ, मैंने आपको ग्राफ स्केचिंग में सिखाया है, हम्म, कि, आ, अगर आपका, अगर ये इसको एक, एक, एक फंक्शन माना जाए तो y इक्वल टू आएगा a x plus b by two a का whole square minus d by four a. Hmm, right. तो अब सपोज कीजिए पहले स्केचिंग Graph का स्टेप देखते हैं। स्केच Graph, हम्म, Graph मुझे स्केच करना है। तो स्टेप वन, पहले y equal to a x square plot करते हैं, तो वो कैसा होगा? हम्म, इस तरह का हो जाएगा। हम्म, जीरो पे zero, y equal to a square. Hmm, one पे इसका वैल्यू आ जाएगा ए। हम्म, इस तरह का है। अब स्टेप टू, इनपुट में जो इसका x इनपुट है उसमें आ, b by two a add किया हुआ है। हम्म, ठीक है, तो b by two a add किया हुआ है तो ये Graph क्या होगा कि b by two a unit आपको लेफ्ट शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि जो चीज़ आपको स्टेप वन वाले में जो चीज़ जीरो पे मिल रहा है, y का जो वैल्यू जीरो पे मिल रहा है वो यहाँ पे आपको minus b by two a पे मिलेगा। हम्म, तो अब यहाँ पे आपको स्टेप टू का अगर देखें, हम्म, ये पॉइंट अगर आपका जहाँ भी minus b by two a रहता है, सपोज कीजिए कि ये पॉइंट आपका minus b by two a होता है, हम्म, तो Graph आपका हम्म, ऐसा हो गया। This is y equal to a x plus b by two a का होल स्क्वायर। जो चीज़ आपको जीरो पे मिल रहा था वो minus b by two a पे मिल, मिल रहा है। तो minus b by two a जो है आपका इसका, इसका जो इस Graph का जो सिमेट्रिक एक्सिस है वो x equal, x equal to minus b by two a है, जो कि यहाँ पे एक्स इक्वल टू जीरो था। हम्म, पहले मैं यहाँ पे बोल दूँ, एक चीज़ बोल दूँ कि ये, ये जो है इस Graph का क्या शेप है? हाँ, पैराबोला है ये, हम्म, पैराबोला है ये, ठीक है। तो अभी हम लोग y equal to a x plus b by two a का होल स्क्वायर प्लॉट कर लिए हैं। अब अब मैंने आपको बताया था कि आउटपुट में कोई भी चीज़ एडेड रहता है, एडेड या सब्ट्रैक्टेड होता है तो y axis में उसके हिसाब से शिफ्टिंग हो जाती है। हम्म अब जो है y equal to a x plus b by two a का whole square minus d by four a. हम्म इसका हमको ग्राफ प्लॉट करना है। तो होगा क्या कि ये जो ग्राफ आया है इसको d by four ए से नीचे शिफ्ट कर देंगे, डाउन शिफ्ट कर देंगे, तो वो आपका आ जाएगा आ, इसका ग्राफ। हम्म तो कैसा हो जाएगा? हम्म हम्म और यहाँ पे जीरो था पहले, जो कि अब आ जाएगा minus d by four a. हम्म ये ऐसा पैराबोला हो गया। तो ये आपका फाइनल ग्राफ हो गया। हम्म तो यहाँ से देख पा रहे हैं कि minus b by two a पे, अच्छा इसमें एक एजम्पशन हमने माना हुआ था, ये ग्राफ जो स्केच कर रहा हूँ तो इसमें मैं ये एजम्पशन मान के चल रहा हूँ कि a greater than zero है। हम्म ये एजम्पशन मान करके मैं चल रहा हूँ, a greater than zero है। हम्म तो ये a greater than zero के लिए मैं ये ग्राफ प्लॉट कर रहा हूँ। हम्म और d जो है not equal to zero है। हम्म d zero नहीं है। हम्म उसके लिए मैं ये ग्राफ आपको प्लॉट कर रहा हूँ। हम्म ऑब्वियसली बात है डी जीरो हो जाएगा तो आपका डाउन शिफ्ट या अप शिफ्ट नहीं होगा। हम्म तो ये ये दोनों कंडीशन के हिसाब से ये ग्राफ प्लॉटेड है। अब आगे जाके मैं आपको सारे केसेस बताऊंगा। अभी ये स्पेशल केस का ग्राफ का स्केचिंग का स्टेप्स आपको सिखा देता हूँ, उसके बाद अलग अलग कंडीशंस के लिए मैं ग्राफ प्लॉट कर दूंगा। हम्म तो यहाँ पे a greater than zero है और d not equal to zero है, जो कि इस केस में d जो है आपका ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। हम्म एक्चुअली ये d जो है ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, दो डिस्टिंक्ट रूट्स इसके हैं। हम्म तो minus b by two a जो है आपका मिड पॉइंट है और वहां पे वैल्यू जो है minus d by four a है। तो एक तरह से इस फंक्शन का जो आपका y equal to a x square plus b x plus c है, इसका ग्राफ है ये, और इसका मिनिमम वैल्यू आ रहा है if a is greater than zero, तो आपका मिनिमम वैल्यू जो है वो आ रहा है minus d by four a जो कि आपका हो जा रहा है four a c minus b square by four a. और y minimum किस पॉइंट पे आ रहा है? Y minimum आ रहा है at x equal to minus b by two a पे। हम्म तो इस तरह का आपका ग्राफ है। तो अब कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और उसके थ्रू आपको और भी ग्राफ स्केचिंग हम आ, मैं सिखाता हूँ आपको। हम्म कुछ एग्जाम्पल के थ्रू मैं सिखाता हूँ। सपोज सपोज कीजिए मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। एग्जाम्पल वन है मेरा y equal to x square minus four x plus three. अच्छा, इसमें गौर करने वाली बात एक और है कि इसके जो दो रूट्स हैं, हम्म, ये एक रूट आपका minus b plus root d by two a है और दूसरा रूट आपका minus b minus root d by two a है। तो एक तरह से ये दोनों रूट के मिड पॉइंट पे रहता है minus b by two a, ये दोनों रूट का मिड पॉइंट है minus b by two a जिस पर इसका मिनिमम वैल्यू आता है। हम्म, तो अब ये ग्राफ हमको स्केच करना है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम्म, यहाँ पे दिख रहा है कि a is greater than zero और डिस्क्रिमिनेंट कितना आ रहा है, four square minus four into three, sixteen minus twelve, four, discriminant four है, यानी डिस्क्रिमिनेंट जो है आपका ग्रेटर देन जीरो है। हम्म, ए ग्रेटर देन जीरो है, डी ग्रेटर देन जीरो है, डी ग्रेटर देन जीरो है तो दो डिस्टिंक्ट रूट्स आएंगे आपको। हम्म, तो ये क्या हो जाएगा, x minus three into x minus one. तो इसके दो रूट क्या हैं, वन और थ्री हैं। हम्म, ए ग्रेटर देन जीरो है तो पैराबोला ओपन, ऊपर ओपन खुले, ऊपर खुलेगा। हम्म, हम्म, और इसका जो मिड पॉइंट होगा टू, यहाँ पे इसका मिनिमा होगा। तो इस तरह से इसका ग्राफ आपका हो जाएगा। हम्म, तो अब ये मिनिमम वैल्यू किस पे आ रहा है, टू पे आ रहा है, हम्म, जो कि मैंने बताया था minus d by four a होता है। तो मिनिमम वैल्यू जो है minus d by four a कितना हो जाएगा, minus four by four into one, जो कि माइनस वन। हम्म, तो ये माइनस वन होगा। आप इसमें वैल्यू डाल के भी दे सक, देख सकते हैं। Y at x equal to, x equal to two आपका मिड पॉइंट है, तो y at to जो है ये आ जाएगा two square minus four into two plus three, ये जो है कितना आ जाएगा four minus eight plus three, हम्म, तो ये माइनस वन। हम्म, इधर से भी आपको माइनस वन आया है मिनिमम वैल्यू, और यहाँ से भी माइनस वन दिख रहा है मिनिमम वैल्यू, ठीक है। तो अगर a greater than zero है तो आपका Quadratic Expression का मिनिमा आता है। A greater than zero है तो Quadratic Expression का आपका मिनिमा आता है, मिनी एक मिनिमा आता है, हम्म, वन मिनिमा, हम्म, एक ही या तो मिनिमा आएगा या मैक्सिमा आएगा क्वाड्रेटिक में। हम्म, और अगर आपका a less than zero है तो Quadratic Expression का वन मैक्सिमा आता है। हम्म, तो जरा कुछ और एग्जाम्पल से इसको देखते हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज कीजिए एग्जाम्पल टू जो है, ग्राफ स्केच करना है y equal to two x minus x square का। हम्म, तो ये कैसे होगा? एक्चुअली ये minus of x square minus two x हो जाएगा, x common ले लेंगे, x minus two. हम्म, तो इसके दो रूट जो हैं क्या आ रहे हैं, जीरो और टू आ रहा है, तो इसका मिड पॉइंट क्या हो जाएगा, वन। हम्म, इस केस में a जो है हमारा लेस देन जीरो है, हम्म, और दो रूट तो दिख ही रहे हैं, तो डिस्क्रिमिनेंट तो ग्रेटर देन जीरो है ही, हम्म, वो तो क्लियर कट दिख रहा है, दो रूट रियल रूट्स आ रहे हैं, that means discriminant is greater than zero. Hmm, zero और टू दो रूट्स हैं, इसका मिड पॉइंट जो है वन है, वन पे इसका मैक्सिमा आएगा। हम्म, और इसका ग्राफ जो है आपका, चूँकि a जो है लेस देन जीरो है तो माइनस इन्फिनिटी पे भी ये minus, sorry, minus infinity minus infinity जाएगा। हम्म, एक्स का वैल्यू अगर, सॉरी, एक्स का वैल्यू अगर इन्फिनिटी देंगे तो माइनस इन्फिनिटी जाएगा, एक्स का वैल्यू अगर माइनस इन्फिनिटी देंगे तो भी इन्फिनिटी जाएगा, सॉरी तो भी माइनस इन्फिनिटी जाएगा।
हम्म क्योंकि हमारा ये माइनस एक्स स्क्वायर है, जो डोमिनेटिंग टर्म है, जो डोमिनेटिंग टर्म है वो माइनस एक्स स्क्वायर है, वो नेगेटिव को पॉजिटिव को भी नेगेटिव कर रहा है, नेगेटिव को भी नेगेटिव कर रहा है। हम्म तो इधर ये माइनस इन्फिनिटी चला जाएगा, इधर भी ये माइनस इन्फिनिटी चला जाएगा। इस केस में आपका क्या है, is less than zero है, और इसका मिनिमा वैल्यू जो है वन पे आ रहा है, वन पे जो है इसका हम्म वन पे जो है इसका मिनिमा वैल्यू आएगा। हम्म तो मिनिमम वैल्यू जो है, जो मिड वैल्यू है, वाई मीन जो है, ये हमने क्या देखा था कि ये जो है आ रहा था, हम्म this will be at y one, sorry minimum नहीं मैक्सिमम, क्योंकि ए लेस देन जीरो है तो यहाँ पे मैक्सिमम होगा। हम्म y max equal to y at one, हम्म जो कि आपका आ जाएगा minus one into one minus two, तो minus one into minus one one. हम्म तो वाई मैक्स जो है आपका मैक्स वैल्यू वन है, ये पूरा का पूरा हमेशा वन से नीचे ही रहेगा। हम्म वन इसका मैक्सिमम वैल्यू है। अब इसको दूसरे पॉइंट से देखते हैं कि ये आपका क्या आया था, y equal to minus of x square minus two x. हम्म अगर मैं इसमें प्लस वन कर दूं और माइनस वन कर दूं कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो अब मैं इसको minus x square minus two x plus one ये हो जाएगा मेरा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, और यहाँ minus minus plus, hmm plus one, तो y का जो है one minus x minus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए कि वन माइनस पॉजिटिव नंबर, ये पॉजिटिव नंबर है, हम्म तो वन माइनस पॉजिटिव नंबर तो y का मैक्सिमम वैल्यू वन ही आ सकता है, y max जो है वन ही आ सकता है एट जब ये आपका ये ये नंबर जो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर जो है ये जीरो हो जाए at x equal to one. हम्म तो ये आपको एनालिटिकली एक्सप्रेशन से भी दिख गया, और हमारा जो आ रहा है अंडरस्टैंडिंग से कि जो ये पैराबोलिक शेप होता है मिड पॉइंट पे मिनिमा या मैक्सिमा होता है डिपेंडिंग ऑन ए क्या है, हम्म उससे जो आ रहा है वो तो आ ही रहा है, हम्म उससे तो निकल के भी आ ही रहा है। ठीक है, तो हमने पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड्स और पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड्स ये दोनों ही हमने देख लिए केसेस। हम्म अब हम लोग आ, सारे केसेस को लिस्ट डाउन कर देते हैं। हम्म कि अगर आपका Y equal to a x square plus b x plus c है हम्म और a b c element of R है हम्म तो ए और डी के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेंट हमारा b square minus four a c है। ए और डी के बेसिस पे नेचर ऑफ ग्राफ जो है अलग अलग हो जाएगा। तो एक केस लीजिए ए ग्रेटर देन जीरो तो पैराबोला आपका ऊपर खुलेगा। तो ए ग्रेटर देन जीरो पे अब डी पे कंडीशन लगाते हैं, ए ग्रेटर देन जीरो हो और डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो हो, हम्म तो क्या होगा? ए ग्रेटर देन जीरो हो डिस्क्रिमिनेंट जो है इक्वल टू जीरो हो तो कैसा ग्राफ होगा, और ए ग्रेटर देन जीरो हो डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो हो, हम्म तो कैसा ग्राफ होगा। तो डिस्क्रिमिनेंट अगर ग्रेटर देन जीरो है तो दो डिस्टिंक्ट रूट्स आएंगे, और ए ग्रेटर देन जीरो है, हम्म तो आपको पैराबोला ऊपर खुलेगा, दो डिस्टिंक्ट रूट्स आएंगे तो इस तरह का हो जाएगा। हम्म ये केस। अब दूसरा केस देखते हैं, d इक्वल टू जीरो है तो इक्वल रूट्स आएंगे, हम्म तो केवल एक्स एक्सिस को टच करेगा, रिपीटेड रूट होगा, इस तरह का हो जाएगा। हम्म और d लेस देन जीरो है तब तो रियल रूट्स आएंगे ही नहीं, और ए ग्रेटर देन जीरो है तो मतलब प्लस इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी होना है, माइनस इन्फिनिटी पे इसको इन्फिनिटी होना है, तो ये इसका तो रियल रूट होगा ही नहीं, तो ये मतलब एक्स एक्सिस को टच ही नहीं करेगा। हम्म तो अब भी इसका मिनिमा ही आएगा, और ये पॉइंट जो है आपका ये minus b by two a ही रहेगा, भले ये एक्स एक्सिस को नहीं काटेगा। हम्म और ये जो है आपका वही रहेगा minus d by four a. हम्म ठीक है, क्योंकि d लेस देन जीरो है तो हम देख रहे हैं d लेस देन जीरो है तो माइनस डी क्या हो जाएगा, माइनस डी पॉजिटिव हो जाएगा। हम्म और ए तो ग्रेटर देन जीरो है तो minus d by four a positive हो जाएगा, तो यानी कि आपका जो ये है minus d by four a positive है, यानी आपने जो उसमें ऐड किया था, जो ग्राफ में हमने शिफ्टिंग की थी वो अपवर्ड शिफ्टिंग होगी। हम्म जो हमारा ये था y equal to x plus b by two a का whole square minus d by four a, अगर minus d by four a है पॉजिटिव है तो ये ऊपर जाएगा, minus d by four a negative है तो नीचे जाएगा, जो केस जो आपका इस केस में था। हम्म मिड पॉइंट हर केस में यही minus b by two a, और यहाँ पे यही एक रूट हो जाएगा minus b by two a. Hmm discriminant zero है। हम्म तो ए ग्रेटर देन जीरो के लिए आपका ऐसा सिचुएशन रहेगा। अब ए लेस देन जीरो के लिए देखते हैं। अब ए लेस देन जीरो होगा तो पैराबोला जो है नीचे खुलेगा, हम्म तो एक सिचुएशन है a less than zero d greater than zero, एक सिचुएशन है d इक्वल टू ज़ीरो, एक सिचुएशन है d less than zero. Hmm d greater than zero है तो दो डिस्टिंक्ट रूट्स आएँगे, लेकिन पैराबोला जो है नीचे खुलेगा इस तरह से। हम्म ये मिड पॉइंट है minus b by two a, यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू आएगा जो कि आपका वही होगा minus d by four a, क्योंकि ए भी लेस देन जीरो है, डी भी, डी ग्रेटर देन जीरो है, तो ये पॉजिटिव आ जाएगा। हम्म, तो इस तरह से इसका मैक्सिमा आएगा minus b by two a पे। अब डी इक्वल टू जीरो है, ए लेस देन जीरो है, तो इस तरह का हो जाएगा, ये आपका minus b by two a है एक्स वाई। हम्म, और डी लेस देन जीरो है और ए लेस देन जीरो है, तो ये तो हमेशा नेगेटिव रहेगा, कभी भी आ, इसका सॉल्यूशन नहीं होगा, कभी भी एक्स एक्सिस को काटेगा नहीं, तो ये आपका इस तरह का हो जाएगा पैराबोला। हम्म, तो ये पॉइंट जो है आपका अभी भी minus b by two a ही है, और जो मैक्सिमम वैल्यू है वो minus d by four a ही है। हम्म, तो इस तरह से हमने सारे केसेस देख लिए, हम्म, कि कैसे ए और डिस्क्रिमिनेंट पे आपका आ, के हिसाब से नेचर ऑफ ग्राफ जो है अलग अलग, शेप ऑफ ग्राफ जो है अलग अलग हो जाता है। A is not equal to zero, ये भी ध्यान रखना है। ए ज़ीरो हो जाएगा तो ये Quadratic Expression ही नहीं रहेगा। हम्म, तो यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें देख ली हैं। हम्म, अब ज़रा हम लोग साइन स्कीम की बात करते हैं। हम्म, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ग्राफ हमने देख लिया, sign scheme of Quadratic Expression देखते हैं। ऐसे मैंने आपको जनरल साइन स्कीम जो है बता दिया है। हम्म, लीनियर इनइक्वेशन सबके क्लास में मैंने बता दिया था, लेकिन ये और आसानी हो जाएगा आपका। सपोज कीजिए y इक्वल टू, उसी को आपको यूज़ कर लेना है, x square minus x minus two है। हम्म, तो इसको फैक्टराइज करेंगे तो क्या आएगा, x minus two into x plus one. Hmm, y equal to x minus two into x plus one. तो आपका जो हाईएस्ट पावर का टर्म है, जो हाईएस्ट डिग्री वाला टर्म है, उसका कोफिशिएंट जो है, उसका कोफिशिएंट जो ए है that is positive. Hmm, a is greater than zero. Hmm, तो उस केस में क्या होगा कि राइट मोस्ट रूट के राइट में आपका पॉजिटिव वैल्यू होगा, x equal to एक तो आपका आ गया माइनस वन पे जीरो है और एक टू पे जीरो है। हम्म तो टू से बड़ा नंबर देंगे तो क्या होगा, ये पॉजिटिव रहेगा क्योंकि ए आपका पॉजिटिव है। हम्म टू से बड़ा नंबर देंगे तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव है, तो इस तरह से पॉजिटिव। फिर टू का पावर जो है ऑड है तो ऑड पावर पे साइन चेंज होता है। हाँ, एक्स प्लस वन का पावर ऑड है तो फिर यहाँ भी साइन चेंज होगा। तो इस तरह से आपको इसका साइन स्कीम हो जाएगा। हम्म कि टू के आगे पॉजिटिव रहेगा, वन से टू के बीच निगेटिव रहेगा और वन से छोटे में फिर से वापस पॉजिटिव हो जाएगा। हम्म तो अब यही साइन स्कीम पे बेस्ड एक एग्जाम्पल क्वेश्चन करते हैं। हम्म क्वेश्चन है for what values of parameter k expression x square minus 5x 5kx 5kx plus 4k square plus 1 greater than 0 for all x element of R. Hmm. तो for what values of parameter k expression x square minus 5kx plus 4k square plus 1 hmm, greater than 0 for all x element of R. तो आपको ये करना है हम्म के के किन वैल्यूज के लिए ये एक्सप्रेशन जो है हमेशा आपका पॉजिटिव आएगा। हम्म तो y equal to x square minus five k x plus four k square plus one है। हम्म तो ये हमेशा पॉजिटिव कब होगा? For all x element of R. ये हमेशा पॉजिटिव तब होगा जब आपका इस एक्सप्रेशन का a greater than zero हो जाए और d less than zero हो जाए। तो ये क्या होगा कि ये एक्स एक्सिस को टच ही नहीं करेगा, हमेशा उसके ऊपर ही रहेगा, मतलब इस तरह का कुछ। हम्म तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। तो हमेशा पॉजिटिव होने के लिए आपको ये a greater than zero और d less than zero चाहिए। तो ए तो आपका ग्रेटर देन जीरो तो है इसमें, हम्म है इसमें। अब d less than zero होना चाहिए, तो d का वैल्यू क्या है? फाइव के का whole square minus four times four k square plus one. Hmm twenty five k square minus sixteen k square minus four.
हम्म तो ये आ जाएगा थ्री के माइनस टू और थ्री के प्लस टू। तो ये आपका डिस्क्रिमिनेंट है। हम्म तो इसका साइन स्कीम जरा प्लॉट करते हैं। एक आपका के माइनस टू बाई थ्री और के का वैल्यू टू बाई थ्री। हम्म अब ये नाइन के स्क्वायर है, यानी के स्क्वायर कॉफिशिएंट पॉजिटिव है तो इधर आपका पॉजिटिव रहेगा। हम्म साइन स्कीम पॉजिटिव निगेटिव फिर पॉजिटिव। हम्म तो के के हम्म तो यहाँ से हमको क्या दिख रहा है कि d less than zero कब आ रहा है? ये एक्सप्रेशन जो है आपका ये लेस देन जीरो कब आ रहा है? जब k जो है, k जो है माइनस टू बाई थ्री से लेके टू बाई थ्री के बीच हो तो डिस्क्रिमिनेंट जो है लेस देन जीरो हो जाएगा। हम्म तो डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो हो जाएगा तो ये आपका हमेशा ये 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 एक्सप्रेशन जो है हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा, कभी भी एक्स एक्सिस को काटेगा नहीं। हम्म कभी भी जीरो नहीं होगा। तो आपका k का यही वैल्यूज हो जाएगा। ध्यान रहे यहाँ पे हमने ओपन इंटरवल लिया है, क्लोज इंटरवल नहीं लिया है, क्योंकि माइनस टू बाई थ्री पे और टू बाई थ्री पे ये जो है डिस्क्रिमिनेंट जो है आपका जीरो हो जाएगा। डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो जाएगा तो इसका वैल्यू इक्वल टू जीरो हो जाएगा, लेकिन आपको ये ग्रेटर देन जीरो है तो इसका कोई रियल सोल्यूशन होना ही नहीं चाहिए। हम्म, तो for all x element of R ये एक्सप्रेशन ये हमको दिख रहा है कि ये हमेशा पॉजिटिव है, कभी भी एक्स एक्सिस को टच ही नहीं कर रहा है। हम्म, तो यही आपका सोल्यूशन है। अब हम लोग आगे एक और एग्जाम्पल क्वेश्चन कर लेते हैं अपने अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए। हम्म, क्वेश्चन है for what values of parameter. Hmm question है for what values of parameter k the inequality k square minus k minus two x square minus two k x plus one less than zero holds true for at least one x. मतलब एक्स हम्म ये है। तो पहले लिखते हैं k square minus k minus two x square minus two k x plus one less than zero हमको करना है, holds true for at least one x. हम्म तो अगर हम इस एक्सप्रेशन को, अगर हम इस एक्सप्रेशन को ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो वाला केस निकाल लें कि k के कौन से कौन से वैल्यूज के लिए ये ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, हम्म वो निकाल लें, और उसके बाद वो वैल्यूज़ को हम हटा दें तो क्या आ जाएगा कि लेस देन जीरो वाले वैल्यूज़ आ जाएंगे कि जिसपे जो ये एक्सप्रेशन जो है लेस देन जीरो हो। हम्म, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो वाले ऑप्शंस को हमको हटाना होगा। इस एक्सप्रेशन का जो इस, इस एक्सप्रेशन को अगर y बोलें तो ये एक्सप्रेशन जो है जब ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो के के जिन जिन वैल्यूज़ के लिए होगा उन, उन, उन वैल्यूज़ को हमको हटाना होगा, तो लेस देन जीरो वाला पार्ट आ जाएगा कि y जो है लेस देन जीरो हो जाएगा फॉर एटलीस्ट वन एक्स। तो पहले y ग्रेटर देन जीरो को सॉल्व करते हैं, y is always greater than और इक्वल टू जीरो। तो ये कब होगा, जब आपका k square minus k minus two ये आपका ग्रेटर देन जीरो हो, यानी एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट जो है वो ग्रेटर देन जीरो हो एंड डिस्क्रिमिनेंट जो है, डिस्क्रिमिनेंट जो है वो लेस देन और इक्वल टू जीरो हो। हम्म, मीन्स ये वाला केस हो गया। हम्म, किसको आपको हमेशा ग्रेटर देन जीरो करना है, ये वाला केस हो गया ये। कि ये केस तक पहुंच, पहुंचे, इससे ऊपर ही रहे। हम्म, हार्डली डिस्क्रिमिनेंट जीरो तक आ सकता है क्योंकि जीरो पे एक वैल्यू जीरो अलाउड है। हम्म, इसको मतलब आपको लेस देन जीरो करना है तो जीरो वाले ऑप्शन को भी आपको हटाना है। हम्म, y greater than और इक्वल टू जीरो को हटाना है तभी वो नेगेटिव में जाएगा, हम्म, लेस देन जीरो जाएगा। तो ये इस तरह के जितने, आ, ग्राफ हो सकते हैं, इस तरह के जितने हो सकते हैं, तो ये सब आपको हटाने होंगे, जितने हो सकते हैं, जितने हो सकते हैं ये आपको हटाने होंगे। हम्म, तो अब यहाँ से k minus two into k plus one greater than zero and पर डिस्क्रिमिनेंट जो है टू के का whole square minus four k square minus k minus two, तो ये आपका आ जाएगा four k plus eight, this has to be greater than equal to zero. Hmm, four times k plus two zero. Hmm, तो ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना है। That means ये आपका k plus two greater than और इक्वल टू जीरो। ये कब कब होगा ये दोनों? हम्म, कब इसका इधर माइनस वन कर लीजिए, टू कर लीजिए और इधर माइनस टू कर लीजिए। हम्म, तो अब यहाँ पे इसका सॉल्यूशन जो है क्या हो जाएगा, इधर आपका k जो है ग्रेटर देन टू, हम्म इसको C1 बोलता हूँ मैं, C1 constant है और ये C2 constant है। हम्म इधर आपका k greater than 2 हो जाए और k less than minus one हो जाए तो उस पर ये C1 आपका पॉजिटिव होगा, तो C1 को मैंने इससे रिप्रेजेंट किया। अब C2 देखते हैं, k plus two less than zero, that means इसको इंक्लूड करना है, हम्म ये आपका C2 है। तो अब C1 intersection C2 वाला रीजन कौन सा है, यहाँ से सॉरी ये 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 माइनस टू है, हम्म ये माइनस टू है, तो ये वाला जोन जो है, ये वाला माइनस टू से जो ये लेफ्ट है, ये इन दोनों कांस्टेंट को सेटिस्फाई कर रहा है। That means y is greater than और equal to zero for k element of minus infinity से माइनस टू। हम्म तो y less than zero कब हो जाएगा, तो जस्ट इसको माइनस टू के बाद वाला इस वैल्यू को k के इन वैल्यूज को छोड़ दें तो आ जाएगा फॉर k element of, अच्छा ये माइनस टू को इंक्लूड किए हुए हैं तो माइनस टू को आपको एक्सक्लूड करना है, माइनस टू से इन्फिनिटी एफ एक्स या y equal to f x less than zero holds true for at least one x. हम्म ठीक है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा माइनस टू से इन्फिनिटी। हम्म आज के लिए लेक्चर में इतना ही। हम्म अगले दिन हम लोग अपने अंडरस्टैंडिंग को और बढ़ाएंगे, Quadratic Expression को और डिटेल्स में और क्वेश्चन करेंगे। हम्म thank you for your patience.